हेलो दोस्तों, कैसे हैं? आज हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने वाले हैं, board exam की तैयारी कैसे की जाए। आज का मेन टॉपिक यही है दोस्त, board exam की तैयारी कैसे की जाए। board exam की तैयारी कैसे की जाए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्त। अभी क्लास टेन का, ट्वेल्व का बोर्ड आने वाला है, मोस्टली फरवरी में एग्ज़ाम होता है जैसे हम लोग देखते हैं। आप ये चीज़ देखिए तैयारी कैसे करें। बच्चा लोग धीरे धीरे पैनिक होता जा रहा है, पढ़ना बहुत है, NCERT का बुक है और भी लोगों के पास सप्लीमेंट्री बुक होता है। लोग सोच रहे हैं कैसे पढ़ें इसको, इतना सिलेबस कैसे कवर होगा हमारा। मैथ्स है, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, बायोलॉजी है, एसएसटी है, किसी का हिंदी होगा, किसी का संस्कृत होगा, किसी का अपना लैंग्वेज होगा। कैसे आखिर इतनी तैयारी की जाए, कैसे हम लोग पढ़ें? इसका बहुत ही सिंपल तरीका है दोस्त। सबसे पहला काम है पैनिक नहीं होना है, अधीर नहीं होना है, इम्पैशेंट नहीं होना है। सबसे पहला काम तो ये समझ लीजिए। जिस तरीके से हम आपको बता रहे हैं दोस्त, अगर इस तरीके से पढ़ें तो, अगर आप ढंग से पढ़ते हैं दोस्त, तो हमको लगता है कि NCERT का पूरा एक बार तो ज़रूर, दोबारा भी आप कर सकते हैं। अगर आप में थोड़ा सा भी लगन हो तो आप अभी से, अगर आज से भी तैयारी शुरू कर देते हैं तो हमको लगता है कि दो बार आप NCERT बुक का पूरा रिकैप कर लेंगे, बशर्ते आपके अंदर में ख़त्म करने की लगन हो। दोस्त हमको तो यहाँ बोलना है, बट पढ़ना आपको है। अगर आप ढंग से पढ़ाई करते हैं तो दो बार NCERT बुक का रिवीजन करना कोई बड़ी बात नहीं है, आप कर सकते हैं। जैसे बता रहे हैं उसको ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि हम लोग भी जब पढ़ते थे तो कुछ ऐसा ही रूल को फॉलो करते थे और हम लोग भी रिवीजन किया करते थे। सबसे पहला क्या है, अगर आप हमको छोटा छोटा एक एग्जाम्पल दें, जैसे मान लेते हैं कि प्रतिदिन अगर आप स्कूल के अलावा सात से आठ घंटे पढ़ते हैं, ठीक है, प्रतिदिन स्कूल के अलावा सात से आठ घंटे अगर आप पढ़ पाते हैं तो जो हम बोल रहे हैं वो पॉसिबल है। ठीक है दोस्त, अब हम बताते हैं कैसे पॉसिबल है, कैसे तैयारी करेंगे कि आपका कम से कम दो बार NCERT कवर हो जाएगा आपका कमिंग जनवरी एंड होते होते तक।
जैसे आप एक सिंपल सा एग्जाम्पल लें, चलिए मैथ्स का एग्जाम्पल देते हैं आपको। मैथ्स में तकरीबन आपका 18 या 19 चैप्टर है। NCERT का बुक अगर आप लेते हैं तो 18 या 19 चैप्टर है, ठीक है। तो अगर मैथ्स में, अगर हम मैथ्स लेते हैं दोस्त, मैथ्स का अगर NCERT लेते हैं, NCERT ये बुक लेते हैं, तो मैथ्स का तकरीबन इसमें 18 चैप्टर है। नंबर ऑफ चैप्टर्स जो हैं 18 है या 19 होंगे, 18 या 19 है, ठीक है। आप क्या करेंगे, अगर हर चैप्टर में अगर आप ध्यान देंगे तो मोटे तौर पे कितना क्वेश्चन होगा, मोटे तौर पे कितना क्वेश्चन होगा आपके पास? ऑन एन एवरेज अगर हम 20 क्वेश्चंस पकड़ें NCERT में, नंबर ऑफ क्वेश्चंस वैसे सप्लीमेंट्री बुक के कंपैरिजन में कम होता है। अगर हम 20 पकड़ें या 50 भी पकड़ें, 50 क्वेश्चंस पकड़ते हैं, चलिए पर चैप्टर 50 क्वेश्चन, तो नंबर ऑफ क्वेश्चंस अगर हम देखें, number of number of questions अगर 50 ईच पकड़ें, ठीक है, तो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने होंगे? टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने होने चाहिए? बस इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दीजिए, और क्या, तकरीबन साढ़े नौ सौ। इसको हम अगर एक हज़ार भी पकड़ लें तो कोई दिक्कत नहीं है, एक हज़ार पकड़ लें, कैलकुलेशन अपना फास्ट हो जाएगा दोस्त। इसको अभी थोड़ा साइड कर देते हैं, हम एक हज़ार पकड़ लेते हैं, ठीक है। अगर ये एक हज़ार क्वेश्चन है, मतलब पूरे मैथमेटिक्स में एक हज़ार क्वेश्चन आपके बुक में है, ठीक है। इसी तरह से साइंस भी ले लें, साइंस में भी तकरीबन आपका सत्रह अठारह चैप्टर से कम नहीं होगा, सत्रह अठारह चैप्टर है, इसमें भी मान लेते हैं अठारह चैप्टर है। इसमें भी हर चैप्टर में अगर हम पचास क्वेश्चन ऑन एन एवरेज पकड़ लेते हैं, पचास क्वेश्चन पकड़ लीजिए, तो ये भी मोटा मोटी एक हज़ार ही हम पकड़ते हैं सबको। हम सब कैलकुलेशन एक एक हज़ार पे पकड़ लेते हैं दोस्त, ठीक है। मेरा कैलकुलेशन और फास्ट हो जाएगा, हम थोड़ा ज़्यादा ही पकड़ रहे हैं, कम नहीं है, ये अपर एज ले रहे हैं दोस्त। किसी किसी चैप्टर में क्वेश्चन कम भी हो सकता है, ठीक है। चैप्टर का जो साइज के हिसाब से नंबर ऑफ क्वेश्चंस किसी में कम भी होंगे, किसी में अधिक भी होंगे, तो कम होने का चांसेस ज़्यादा है। तो अगर एक एक हज़ार होता है और हमारे पास समय कितना है, हमारे पास समय कितना है, ये ध्यान से देखने की बात है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्त। पूरा कैलकुलेशन आपको लास्ट में समझ में आ जाएगा कि हम कैसे ध्यान से पढ़ें कि हमारा जो स्ट्रेटजी हम आपको लास्ट में बताने जा रहे हैं, पूरा कैलकुलेशन करने के बाद स्ट्रेटजी आपको बताएंगे कैसे करना चाहिए हम लोगों को। पहले हम नंबर ऑफ क्वेश्चंस पे बात करते हैं, फैक्ट्स एंड फिगर्स पे बात करते हैं। अगर एक एक हज़ार क्वेश्चंस अगर हमको मिल रहे हैं तो हमारे पास समय कितना है, हमारे पास समय कितना है दोस्त। अब ध्यान से देखिए, अभी आ, मान लेते हैं कि सितंबर चल रहा है, सितंबर चल रहा है, अक्टूबर है, नवंबर है, दिसंबर है, जनवरी है। सितंबर मान लेते हैं कि पंद्रह दिन ही पकड़ें उसमें, मान लेते हैं दो चार दिन आपका अरेंजमेंट में लग जाए तो पंद्रह दिन पकड़ते हैं। सितंबर fifteen days, October thirty one days, November thirty days, December thirty one days, January thirty one days. अब टोटल कैलकुलेट कर लें, वन टू थ्री एट, तीन तीन छः तीन नौ तीन बारह एक तेरह, वन थर्टी एट डेज हो रहा है दोस्त हम लोगों के पास। हम अभी तो सिर्फ जनवरी पकड़े हैं, ठीक है। फरवरी में एग्जाम कब होगा? जब भी होता है तो मिड फरवरी के बाद ही होता है, मतलब ऑलमोस्ट मार्च को टच करता है हम लोग का board exam. तो अगर हम ये चीज़ पकड़ें, ठीक है, 138 डेज होता है। अगर हम 138 डेज से 138 डेज से अगर इसको हम भाग दे के देखें तो कितना आता है? अगर हम 1000 में डिवाइड करते हैं, सिंपल आपके सामने हम करके देते हैं। अगर 1000 में अगर आप डिवाइड करते हैं 138 से, तो हमको लगता है कि कुछ क्वेश्चंस जो आएंगे, जो फिगर आएगा, आ, पाँच छः, आपका पर डे छः क्वेश्चन सात क्वेश्चन से ज़्यादा नहीं हो रहा है दोस्त। अगर हम 10 क्वेश्चन भी पढ़ेंगे तो 1380 सवाल हो जाता है। 10 क्वेश्चन पढ़ते हैं तो 1380 सवाल होता है, जबकि हमारे पास सिर्फ 1000 ही सवाल है, यानी कि 6-7 क्वेश्चन से ज़्यादा नहीं है। पर डे अगर हम लोग 6 क्वेश्चंस पढ़ते हैं, पर डे 6 क्वेश्चन पढ़ते हैं, सिर्फ 6 क्वेश्चन, not more than 6 और 7, तो हम लोगों का 138 डेज में पूरा बुक खत्म हो जाता है। क्या जो बच्चा बोर्ड का एग्जाम दे रहा है वो सिर्फ 6 क्वेश्चन पढ़ेगा और उसका सपना होगा कि हम 98% मार्क्स कैसे लाएं? ऐसा तो संभव नहीं है दोस्त। जिसको 98% मार्क्स लाना है, 99 लाना है, वो कभी भी 6 क्वेश्चन पर डे नहीं पढ़ेगा। 5 सब्जेक्ट होगा, ठीक है, 5 सब्जेक्ट होगा। हम आपको बताते हैं तरीका, ध्यान से देखिएगा। 5 सब्जेक्ट है, 5000 क्वेश्चन होगा, 5 सब्जेक्ट होगा दोस्त। हम 5000 क्वेश्चन पकड़ते हैं, 5000 क्वेश्चन, 5 सब्जेक्ट, टोटल क्वेश्चन हम पाँच हज़ार पकड़ते हैं दोस्त, पाँच हज़ार, जो कि होगा नहीं, बट हम पकड़ लिए हैं पाँच हज़ार क्वेश्चन। हमारे पास पर डे अगर आप तीस क्वेश्चन पढ़ते हैं, अगर 138 डेज है, कितना है दोस्त? 138 डेज। इसको हम थोड़ा सा इरेज करके अपना बोर्ड थोड़ा साफ कर लेते हैं। 138 डेज क्लियर है? 15 सितंबर से अब हम यहाँ लिख के रखते हैं 15 सितंबर टू 31 जनवरी 138 डेज। हमारा कैलकुलेशन के लिए इसको रखें दोस्त, ठीक है? इसको ध्यान दीजिएगा जब हम कैलकुलेट करेंगे अभी तो आपको पता चलेगा कैसे हम लोग कर सकते हैं। दो बार कोई टफ नहीं है दोस्त, पूरा बुक को दो बार खत्म कर देना। सुन के बहुत अटपटा लग रहा होगा आपको, लग रहा होगा कैसे सर दो दिन दो बार NCERT का बुक पांचों सब्जेक्ट कैसे खत्म कर सकते हैं। हम बताते हैं पॉसिबल है, किया हुआ है दोस्त, इसलिए हम आपको बता रहे हैं कैसे करेंगे। देखिए अगर 138 डेज है, ठीक है, 138 डेज है और हमारे पास 5000 क्वेश्चन है, 5000 क्वेश्चन है, अगर हम इसको 5000 मतलब हम पर डे कितना क्वेश्चन कर सकते हैं, अगर 40 क्वेश्चन पकड़ के चलते हैं दोस्त, 40 क्वेश्चन, ठीक है, 40 करके देखिए, 40 से गुना करके देखिए कितना होता है, आठ चौके बत्तीस के दो हाथ में तीन, चार तीन बारह, तीन पंद्रह के पाँच हाथ में एक, चार एक पाँच, पचपन सौ बीस क्वेश्चन। अगर हम पर डे 40 क्वेश्चन पढ़ते हैं तो पचपन सौ बीस, यानी कि हम 35 क्वेश्चन पढ़ेंगे, सॉरी 35 क्वेश्चन, तो आप लमसम 5000 को टच करते नजर आएंगे, ठीक है, अप्रॉक्स आप 5000 को टच करते नजर आएंगे अगर आप 35 क्वेश्चन भी रोज करते हैं तो। इससे ज्यादा ही होगा, इससे कम नहीं होगा, इससे प्लस ही होगा, माइनस नहीं होगा दोस्त। यानी कि पर डे सिर्फ 35 क्वेश्चन पढ़ेंगे तो हम लोग 31 जनवरी तक पूरा पांचों सब्जेक्ट का NCERT का बुक खत्म हो जाएगा, सिर्फ एक बार। अगर हम सिर्फ पर डे 35 क्वेश्चन बोल रहे हैं दोस्त, हर सब्जेक्ट में सात-सात क्वेश्चन है, छह-छह क्वेश्चन होगा। बोर्ड परीक्षा में जो बच्चा पढ़ रहा है, क्या भर दिन में सिर्फ 5 क्वेश्चन पढ़ेगा दोस्त, 7 क्वेश्चन पढ़ेगा? नहीं। आपको क्या करना है, पर डे कम से कम 7 घंटा अगर आप मेहनत करते हैं, 6 से 7 घंटा। देखिए दोस्त, मजाक तो है नहीं, पढ़ना तो है। अगर आप पढ़ना चाहते हैं, अच्छा स्कोर करना चाहते हैं, ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। जो बता रहे हैं ध्यान से सुनिए, इसको फॉलो कर डालिए। नहीं नंबर आए तो हमको बोलिएगा।
इस बात की गारंटी है, अगर आप इस रूल को फॉलो करते हैं आपका नंबर लाने से दुनिया कोई ताकत रोक नहीं सकती, ना गारंटी इस बात का। हाँ, कंडीशन है कि आपको इतना करना पड़ेगा। आप मेहनत नहीं करेंगे, बोलेंगे सर हम तो कर लिए, नंबर नहीं आया। अरे भैया, इतना पढ़ने के बाद क्वेश्चन कहां से आएगा? NCERT के पास, सीबीएसई के पास कहां से क्वेश्चन लेकर आएगा? आसमान से तो क्वेश्चन आएगा नहीं। जो भी क्वेश्चन होगा तो बुक से होगा, और बुक आप ऑलरेडी दो बार खत्म कर रहे हैं। इसका मतलब क्या होता है, पर डे अगर आप सत्तर सवाल करते हैं, पैंतीस के जगह पर सत्तर सवाल करते हैं, अगर पर डे सेवेंटी क्वेश्चंस, मतलब, मतलब क्या हो गया दोस्त, पंद्रह सवाल, पंद्रह सवाल हर सब्जेक्ट, पंद्रह पचे पचहत्तर, पंद्रह भी ज्यादा बोले, चौदह question, fourteen questions from each subject अगर आप करते हैं तो at the end of thirty first Jan आपका पूरा NCERT दो बार खत्म हो जाएगा दोस्त। गारंटी ले लीजिए मेरी। दो बार NCERT अगर आप चौदह क्वेश्चन हर सब्जेक्ट से कंप्लीट करते हैं तो 138 डेज में, 138 डेज में पूरा का पूरा क्वेश्चंस चैप्टर 1 टू चैप्टर एटीन्थ और nineteenth, whatever it may be, all will be finished, सारा खत्म हो जाएगा दोस्त। और आपका नंबर स्कोर करने से दुनिया कोई ताकत आपको रोक नहीं सकती। तो आपको करना क्या है, पूरा एक डेटा तैयार करना है, चार्ट तैयार करना है। पर डे आपको NCERT का कम से कम चौदह सवाल रोज पढ़ना है हर सब्जेक्ट से दोस्त। मैथमेटिक्स से चौदह, साइंस से चौदह, इंग्लिश से चौदह, आपका हिंदी है, संस्कृत है, जो भी आपका रीजनल लैंग्वेज है उससे चौदह। अगर आप पढ़ते जाते हैं तो हम एवरेज पकड़े हैं दोस्त एक हज़ार क्वेश्चन, जो कि मेरा कैलकुलेशन में एक हज़ार से ज़्यादा आ रहा है, बट हम एक हज़ार पकड़ लिए, मेरा कैलकुलेशन तो आपका लिए ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। हम वहाँ ज़्यादा पढ़ रहे हैं बट क्वेश्चन हम कम ही लिए हैं, ठीक है। अगर आप चौदह क्वेश्चन पर डे हर सब्जेक्ट से पढ़ते हैं, यानी कि सत्तर क्वेश्चन पर डे आप पढ़ते हैं, तो 138 डेज में, जो कि हम पंद्रह सितंबर से पकड़े हैं, 138 डेज में पूरा सिलेबस कवर हो जाएगा दोस्त। दो बार NCERT दो बार खत्म हो जाएगा।
आपको बस इसी रूल को फॉलो करना है and you will get the result, definitely you will get the result and you will score, मतलब बहुत मजेदार स्कोर आएगा दोस्त आपका, बहुत मजेदार, बहुत बढ़िया। खाली फॉलो कीजिए इसको। ये तो था दोस्त हम लोग कैसे पढ़ेंगे कि दो बार मेरा NCERT कवर होगा, ये उसके लिए कल, मतलब ये सेशन था। अगले सेशन में हम आपको ये बताएंगे कि एग्जाम में क्वेश्चन का पैटर्न कैसे आ रहा है और उस पैटर्न पे, क्योंकि इस बार का जो, अ, board exam आने वाला है, कुछ दिन पहले के पेपर में आया हुआ था, अगर आप देखे होंगे तो इस बार 40% कंसेप्चुअल बेस्ड क्वेश्चन आएंगे। इस बार 40% कॉन्सेप्चुअल बेस्ड क्वेश्चन आ रहे हैं। इसमें क्या होगा कि आपका बुक से जो क्वेश्चन होगा उसमें आपके कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चंस आएंगे। कैसे क्वेश्चंस आएंगे इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे आने वाले कुछ वीडियोस में, जो कि हमारा board exam में कैसे अच्छा स्कोर किया जाए इस सीरीज में आएगा दोस्त। ठीक है, तो इसको आप फॉलो करेंगे और उम्मीद करते हैं कि आपका नंबर अच्छा आने से कोई रोक नहीं सकता दोस्त। बस आपको करना क्या है, स्कूल के बाद कम से कम, कम से कम 6-7 घंटा जरूर पढ़ें, जिसमें कि आपका ये 70 क्वेश्चन कवर हो जाए दोस्त। जितना देर में खत्म हो जाए कम से कम उतना आपको पढ़ना है, उतना आपको पढ़ना है दोस्त, बढ़िया से पढ़ना है। कम से कम 2 बार तो रिवीजन होना ही चाहिए NCERT का। NCERT 2 बार रिवीजन तो हो ही जाना चाहिए। क्लियर है दोस्त? चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। उम्मीद करते हैं कि आप लोग जरूर पढ़ेंगे।